अथि आया कर देते हैं और झो कच्छा इससी फाल को एतना जपना लिए दोस्तों लेता है ONA ओल सभी को जो है को तो इसका फ्ल कों जो है अलग करेंगे देवा नमस्कार जुहार पनामस दोस्ते आप सब कशन हैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छा होंगे स्वस्त होंगे और मस्त होंगे दोस्तों फिर से एक न्यू ब्लोग वीडियो में स्वागा थे सभी लोगों को दोस्तों थेमेल देखके आप लोगों को पता चल ही चुका होगा क्योंकि दोस्तों आज का इस ब्लोग वीडियो को मैं आज त्यार करने वाला हूं तो चलिए दोस्तों वीडियो में कंटिन्यू बने रहें और वीडियो अच्छा लगे तो एक प्यारा सा लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ मेरा यूटूब चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों यहां का नजारा का बात किया जाए तो कुछ इस परकार का है देख सकते हैं काफी खुब्सूरत नजारा है दोस्तों और वीचे साइड देख सकते हैं बहुत घना जंगल है और उनके बताय हुए अनुसार से मैं उस दावा को त्यार करता चलिए वीडियो में कंटीनू बने रहे हैं दोस्तों दादा जी ने बताय हुए है उन चीजों को मैं जो है इकठा कर लिया हूँ देख सकते हैं और यहां का नजारा कुछ इस परकार क्या है देख सकते हैं और यह देख सकते हैं दोस्तों उनकी बताय हुए अनुसार से मैं ले लिया हूँ, कड़वा नीम का फ्ल, ये देख सकते हैं, बहुत सारा है, तोड़ कर लाया हूँ, और ले लिया हम दोस्तों, कपूर, और ले लिया हम रूई, तो चलिए, वीडियो में कंटीनी बने रहे हैं, और इस साइड जो है, हम लोग गाधी हाथ में सील बोलते हैं, इस सील से जो है मैं दावा त्यार करूँगा तो चलिए इसको थोड़ा सा धो लेते हैं दोस्तों देख सकते हैं धो लिया हूँ तो चलिए दोस्तों इसका फल को जो है निकाल लेते हैं पका हुआ फल को नहीं लेंगे पका हुआ फल को अलग कर देते हैं और जो कच्चा कच्चा है उसी फल को लेंगे दोस्तों तो इसको अलग कर लेते हैं बहुत ही अच्छा जानकारी मेरे को दिये हुए हैं एक दादा जी है वो और उनहीं का बताय हुए अनुसार से मैं बाबा सीर के लिए दवा बता रहा हूं दोस्तों आपको जितना जरूरत है उतना फल ले लें दोस्तों और कैसे बनाते हैं वीडियो में कंटीन्यू बने रहें तो देख सकते हैं मैं फल तोड लिया हैं दोस्तों अब इसको जो है बनाने वाला हूँ दवा चलिए दोस्तों इसको मैं कूट लेता हूँ इसको अच्छी तरीका से इसी प्रकार से कूटना है दोस्तों तक इसका दूद जो है बाहर निकल जाए दोस्तों सभी को जो है कूट लिया हूँ और मैं ले लिया हूँ दोस्तों कपूर इसको भी कूटूंगा साथ में कपूर को भी कूट लेते हैं अब उसमें मिला देंगे इसको अच्छी तरीका से घोल लेते हैं घोलने के बाद इसका फल को जो है अलग करेंगे दोस्तम, इसका फल को अलग कर देते हैं, तो दोस्तम, देख सकते हैं, कपूर को भी मैं पीछ कर, इसमें जो हे मिला लिया हूँ, और अच्छा से इसको घोल लिया हूँ, ये देख सकते हैं, इसी प्रकार से आप लोग भी घोल लीजियेगा है ना अग घोलने के बाद ले लीजियेगा एक ठोड़ डिब्बा और खुला डिब्बा नहीं होना चाहिए धक्कन वाला होना चाहिए दोस्तों क्योंकि धक्कन वाला रहेगा तो उसको सुरक्षित से धांक सकते हैं विना ध भीघोंकि लगाना है दोस्तों रात का समय में और यूज करने के बाद दोस्तों फिर से डिब्बा को ढग देना है दोस्तों बावासीर जो है मस्ते जो है धीरे-धीरे-धीरे शिकूर कर तूटने लगेगा है ना और दोस्तों एक चीज ध्यान जरूर रखेगा हमेसा नहय रुई कह उप्योग करिएगा बार-बार एक ही रुई कह उप्योग ना करिएगा दोस्तों बाबा सीर मसे जो है निकला हुआ रहेगा उस इसंट में लीटा कर तो आज के वीडियो अच्छा लगे तो एक त्यारा सा लाइक अब मेरे यूटूब फैनल में नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर जिएगा तो वाई वाई मेरे दोस्तों